हेलो दोस्तों, मैं हूं sagar और फिर से आप सबको स्वागत करता हूं एक बार Barcraft Infotech YouTube channel में। आई थिंक आप सब मज़े में होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। और एक्चुअली आज मैं फिर से एक नया टॉपिक लेकर के आया हूं और आज का टॉपिक है display adapter kya hota hai। Display adapter मतलब vga क्या होता है, hdmi क्या होता है, rca क्या होता है, ये क्या चीज़ है जो वीडियो को कनेक्ट करता है मॉनिटर से, मतलब आपका सीपीयू को मॉनिटर से कनेक्ट करता है। तो ये कितने प्रकार के कनेक्टर होते हैं, कौन-कौन से कनेक्टर होते हैं, किस कनेक्टर का क्या फ़ायदा है, वो सारा चीज़ हम लोग आज इस वीडियो में देखेंगे। मतलब एक वीडियो ब्लास्ट होने वाला ये वीडियो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं। तो जितने सारे सवाल होंगे आपके, वो सारे सवालों का जवाब आपको आज इस वीडियो में पक्का मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इस चैनल पे नए हैं या पुराने हैं, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बेल आइकन को दबा करके ऑल नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक कर लीजिए, जिससे जब भी मैं वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो देखते हैं सबसे पहले कि display adapter होता क्या है। Display adapter को समझना जरूरी है। Display adapter मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए कि आपका सीपीयू है और उसको मॉनिटर से कनेक्ट करना है, तो सीपीयू से मॉनिटर में कनेक्ट करने के लिए क्या-क्या सुविधाएं हैं, इसी को बोलते हैं display adapter. या तो फिर आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर आपके पास में सेटअप बॉक्स है और टीवी है, तो सेटअप बॉक्स का जो कनेक्शन टीवी में होगा, सेटअप बॉक्स के अंदर जो कुछ हो रहा है या सीपीयू के अंदर जो कुछ हो रहा है वो देखेंगे कैसे आप, तो उसको देखने के लिए आपको मॉनिटर में देखना होगा। और मॉनिटर में देखेंगे तो किसके थ्रू जो भी एक्टिविटी आपका सीपीयू के अंदर में या सेटअप बॉक्स के अंदर में हो रहा है उसका एक्टिविटी आपको मॉनिटर में किसके थ्रू देखते हैं, तो जिसके थ्रू देखते हैं उसी को बोलते हैं display adapter. आई थिंक बहुत आसान भाषा में मैंने आपको समझाने की कोशिश की कि display adapter kya hota hai। अभी देख लेते हैं कि display adapter क्या क्या होते हैं, मतलब क्या क्या साधन है जिससे हम आ, कोई भी एक्टिविटी जो हो रहा है उसको हम देख सकते हैं मॉनिटर में। तो क्या क्या होते हैं उसके पहले मैं थोड़ा सा एक चीज बता दूं कि आज के समय में जितने भी display adapter यूज होते हैं, ये टोटल आठ प्रकार के डिस्प्ले display adapter क्या होते हैं अभी इस्तेमाल होते हैं अभी के समय में, ठीक है। जिसमें आपका हो जाता है rca, vga, dvi, dvi-a, dvi-d और hdmi, डिस्प्ले पोर्ट और thunderbolt. ये सारे adapter इस्तेमाल होते हैं स्क्रीन पे कोई भी एक्टिविटी को देखने के लिए, कोई भी मतलब जो सीपीयू में हो रहा है वो सारे एक्टिविटी को देखने के लिए।
अभी हम लोग समझते हैं कि जिन टर्म का नाम मैंने बताया है आखिर ये है क्या, ये क्या क्या है, किस तरह से काम करता है, मैं उसके बारे में आपको बताते जाऊंगा और स्क्रीन पे दिखाते भी जाऊंगा, तो मजा आने वाला है। तो दोस्तों नंबर वन में आता है rca, जो मैंने पहले बताया था। rca कनेक्टर क्या होता है कि rca आप सबों ने देखा होगा। rca में तीन कलर होते हैं, रेड, येलो, व्हाइट, ये तीन कलर होते हैं, तीन कलर। और इसका काम होता है ज़्यादातर सीडी से मॉनिटर में कनेक्ट करना, या आपका जो सेटअप बॉक्स होता है उससे आपका टीवी में कनेक्ट करना, या डीवीडी प्लेयर को कनेक्ट करना। तो अक्सर अक्सर आपने देखा होगा, आप पिक्चर भी देख सकते हैं यहाँ स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा। तो तीन कनेक्टर, तीन तार होते हैं उसमें, जिसमें बोला जाता है कि आपका रेड वाला और वाइट वाला जो होता है वो वॉइस को कंट्रोल करने के काम में आता है, और जो पीला वाला यानी कि जो येलो कलर का होता है वो क्या करता है, वीडियो को कने-, ये कंट्रोल करता है उसमें। नेक्स्ट बात करते हैं vga, वीडियो ग्राफिक एरे। ये क्या होता है, ये भी एक प्रकार का कनेक्टर होता है जो सीपीयू से मॉनिटर में कनेक्ट किया जाता है, या फिर आप, अ, सीपीयू से प्रोजेक्टर में कनेक्ट कर सकते हैं, लैपटॉप को मॉनिटर में कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए vga का इस्तेमाल किया जाता है। vga के ऊपर डिटेल्स मैंने एक वीडियो भी बनाया है इसके पहले, आप चाहें तो उसको भी जा करके देख सकते हैं, आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा। इसमें बहुत सारे क्वालिटीज आते हैं, तो आज मैं क्वालिटी का बात नहीं करूंगा, मैं बात करूंगा सिर्फ कि display adapter कितने प्रकार के होते हैं और कौन-कौन से होते हैं। तो vga हो गया, vga से आपका मॉनिटर से कनेक्ट कर सकते हैं, प्रोजेक्टर से कनेक्ट कर सकते हैं, लैपटॉप से कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये सारे को कनेक्ट करने के लिए vga केबल काम में आता है। उसके बाद आता है dvi। dvi केबल क्या होता है, इसको बोलते हैं हम लोग, इसका फुल फॉर्म होता है डिजिटल विजुअल इंटरफेस। तो डिजिटल इंटर, अ, जो डिजिटल, डिजिटल विजुअल इंटरफेस होता है ये सिर्फ और सिर्फ वीडियो को कनेक्ट करता है। यानी कि अगर आपके पास ऐसा केबल है जो आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे dvi का, तो ये क्या करेगा, सिर्फ और सिर्फ आपका वीडियो को क-, कनेक्ट करेगा, इसमें ऑडियो कनेक्ट नहीं होता है। अगर आपको ऑडियो कनेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको अलग से डिवाइस का इस्तेमाल करना होगा। और dvi का सबसे पहले जो लॉन्च हुआ था ये 1999 में इसको लॉन्च किया गया था। उसके बाद आता है dvi-a। dvi-a क्या होता है, ये भी एक प्रकार का कनेक्टर है, मतलब display adapter है, और ये एनालॉग मोड में काम करता है। अगर आप लोग एनालॉग और डिजिटल को नहीं समझते हैं तो आप जरूर कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूंगा एनालॉग और डिजिटल का एक डिटेल से आपको वीडियो बना के आपके सामने में दे दूं।
हम लोग बात कर रहे हैं dvi-a, मतलब ये सिर्फ जो पुराने जो सिस्टम्स हैं जिसमें डिजिटल सपोर्ट नहीं करता है उसके लिए ये dvi-a केबल का इस्तेमाल करके हम लोग क्या करते हैं, उसको इस adapter के थ्रू कनेक्ट करने का कोशिश करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास में dvi-d। ये dvi-d क्या है? तो dvi-a का जस्ट उल्टा है। dvi-a में सिर्फ वो एनालॉग सिग्नल को पकड़ता था और इसमें क्या होता है, इसमें आपका डिजिटल सिग्नल को कैच करता है। तो इससे क्या फ़ायदा होता है आपका कि जहाँ पे डिजिटल मोड में काम करना होता है वहाँ पे dvi-d का केबल इस्तेमाल करें, और जहाँ पे आपको एनालॉग मोड, एनालॉग सिग्नल काम कर रहा है वहाँ पे dvi-a का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर आ जाता है HDMI, high definition multimedia interface. ये क्या है? ये भी एक प्रकार का adapter है और ये बोलता है कि पिक्चर क्वालिटी या आपका विडियो क्वालिटी बहुत बेहतर आउटपुट आपका आता है HDMI में, जो अभी तक का सबसे बेहतर भी माना जाता है HDMI। HDMI में आपको हर एक चीज़ का क्वालिटी आपको बढ़िया मिलेगा, विडियो क्वालिटी आपको अच्छा मिलेगा, पिक्चर क्वालिटी अच्छा मिलेगा और इसमें इश्यूज बहुत कम आते हैं क्योंकि ये केबल थोड़ा सा कॉस्टली भी आता है। तो ये बहुत बढ़िया केबल है और ये भी एक प्रकार का adapter है, लेकिन इसके लिए आपके कंप्यूटर में, लैपटॉप में, प्रोजेक्टर में जहां भी कनेक्ट करना चाहते हैं वहां पे आपके पास में HDMI का पोर्ट होना जरूरी है। जनरली vga का पोर्ट आपको सब जगह मिल जाता है, HDMI का पोर्ट आजकल सब में आने लगा है लेकिन पुराने वाले में नहीं आता था। उसी तरह से जो मैंने बोला dvi, तो dvi का कनेक्शन भी सब कंप्यूटर में या सब मॉनिटर में नहीं रहता है, सब सीपीयू में नहीं रहता है, इसका ख्याल रखिएगा थोड़ा सा। vga आपको नॉर्मल मिल जाता है बट और सब कनेक्टर को आपको देखना पड़ेगा। अगर आप बेहतर विडियो क्वालिटी चाहते हैं तो जहां से आप कंप्यूटर खरीदने जाते हैं या टीवी खरीदते हैं उनको पूछ लीजिए कि सर इसमें HDMI पोर्ट है या नहीं है। अगर है तो उसको लीजिए क्योंकि उससे आपका विडियो क्वालिटी बहुत बेहतर मिलता है। फिर आता है डिस्प्ले पोर्ट। डिस्प्ले पोर्ट क्या होता है? डिस्प्ले पोर्ट भी HDMI से काफी हद तक मिलता जुलता हुआ पोर्ट है और इसमें आपका ऑडियो और वीडियो दोनों आपका सिग्नल जाता है और इसमें बोलता है 17.9 Gbps का स्पीड मिलता है डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए। तो ये काफ़ी अच्छा स्पीड देता है और बहुत अच्छा display adapter के लिस्ट में इसका नाम गिना जाता है। अब बात कर लेते हैं आखिरी जो display adapter हमारे पास में बचा हुआ है thunderbolt के बारे में। thunderbolt को बोला जाता है कि इससे ज़्यादा स्पीड अभी तक डेटा ट्रांसफ़र, जो वीडियो, जो वीडियो सिग्नल का जो डेटा ट्रांसफ़र होता है ना, इससे ज़्यादा स्पीड अभी तक नहीं मिलता है, किसी भी adapter में नहीं मिलता है। क्योंकि जो आपको जैसे मैंने बताया इसके ऊपर में आपका डिस्प्ले पोर्ट, तो उसमें क्या होता है, उसमें आपको 17.9 Gbps समथिंग मिलता है आपको। और इसमें जो होता है ये आपको 20 Gbps के आसपास का स्पीड देता है, जो डेटा ट्रांसफ़र का जो स्पीड होता है। और इसको एप्पल में इस्तेमाल किया जाता है, ये नॉर्मल कंप्यूटर में इस्तेमाल इस्तेमाल नहीं, नॉर्मल मतलब जो माइक्रोसॉफ्ट का जितना भी आता है, एप्पल को छोड़ करके जिसमें भी आता है उसमें इस्तेमाल नहीं होता है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो एप्पल में thunderbolt का इस्तेमाल होता है और इसका स्पीड बहुत ज़्यादा है। तो आई थिंक दोस्तों आपने काफ़ी display adapter के बारे में आपने देखा इस video में, आपको जानने का मौका मिला। और अगर ये video आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस video को ज़रूर से ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर सब्सक्राइब नहीं किए channel को तो सब्सक्राइब कर लें। तो thank you दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले video में एक नई जानकारी के साथ। और अगर आपको किसी चीज़ के ऊपर जानकारी लेनी है तो आप उसके लिए भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। कमेंट जरूर कीजिए, चाहे जो भी अच्छा लगे तो अच्छा, बुरा लगे तो बुरा। लाइक कीजिए अगर अच्छा लगता है तो, नहीं लगता है तो डिसलाइक कीजिए, लेकिन कुछ कीजिए कि कुछ करने से क्या होता है, कुछ पता चलता है कि हाँ कुछ हो रहा है। तो चलिए ठीक है दोस्तों, आप लोग अगर और इससे रिलेटेड कुछ video चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। फिर मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।